हेलो फ्रेंड्स आयम इशान्त और यह जो वीडियो है आज का यह टुटोरियल होने वाला है गूगल मीट जो की एक पॉपुलर मीटिंग प्लैटफॉर्म है आज हम सीखेंगे कैसे एन्वीडिये का यूज करके हम गूगल क्रोम पे मीटिंग्स शेड्यूल कर सकते हैं और न सारी चीजें हम सीखेंगे मैं अभी अपने लेपटोप के डेक्स टॉप पे चला जाओंगा विंडोस एम प्रेस करके बाकप एंसेंक ठीक है तो मैं अपने डेक्स टॉप पे हूं यहां पर मैं स्टार्ट मेन्यू प्रेस करूँगा स्टार्ट बटन स्टार्ट विंडव कोर्टान नविंडों ठीक है अभी यहां पे मैं ग्रों टाईप करूंगा तो गूगल खरों सच करने के लिए आच गूगल ख्रों कामा ठीक है ऩिद्रफ मैंने च लिघा इसने गूगल ख्रोम लेलिया है एंटर कर देंगे इस पर अभी ओपन हो रहा है गूगल क्रोम जो है ओपन हो गया है और गूगल डॉट कॉम अभी खुलावा है यह मेरा हूंपेज है यहां पर एडिट वाक्स में फोकस है मैं एक बार इसके प्रेस करता हूं अब मैं एड्रेस बार में जाने के लिए कंट्रोल प्लस एल करता हूं अब एड्रेस बार में हमें लिखना होगा meet.google.com मड़ीट डॉट जी डवलो जी लए डॉट सी ओम तो मैं हैं टाइप कर देता हूं m-e-e-t-me-d-g-o-o-g-l-e-google.com और एंटर कर दिया है meet.google.com selected google document search combo box has auto अभी मैंने meet.google.com लिखके एंटर किया है और edit enter a code or link अभी हम मैं आपको दिखाता हूं अब यह website खुल गया है मैं आपे control home से top में चला जाता हूं banner landmark link meet ठीक है menu button collapsed submenu support ठीक है तो friends जब यह जैसे ही खुलेगा तो यहाँ पे कुछ important options हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा ठीक है बाकी चीजे हमारे काम की नहीं है तो मैं यहाँ पे top में जाने कबड़ टैब करता हूं support menu button collapsed submenu ठीक है यह support का option है इसमें यह हमारे किसी काम का नहीं है टैब करेंगे feedback button आप अगर feedback देना चाहते हैं यहां से दे सकते हैं feedback button टैब करेंगे settings button यहाँ पर हम space मैं आपको एक बर इसकी जल्दी से settings दिखा देता हूं क्या-क्या काम की settings है जो आप कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर मैं space bar press करता हूं तो जैसे आप setting पे space bar press करेंगे एक dialogue box खुल जाएगा settings का Google meet की settings करने के लिए तो डन पे आपका focus चला जाएगा अब यहां से हम दूसरा टैब है video general tab selected three of three तो तीन टैब है जन्रल ऑडियो और वीडियो तो यहां से मैं audio video की setting कर सकता हूं जनल सेटिंग दिखाता हूं आपको पहले मैं audio की setting दिखाता हूं क्या-क्या है left arrow कर रहा हूं video tab audio tab selected one of three ठीक है टैप्स में करने के लिए left or right arrow का यूज किया मैंने अब मैं audio पर आ गया हूं तो मैं यहां से tap करता हूं select microphone list collapsed default dash microphone left paren real tech audio right paren two of three ठीक है इसने बताया मेरा जो microphone है default वो real tech का में यूज कर रहा हूं तो मैं इस ही को रहने दोंगा और मैं अभी external microphone यूज कर रहा हूं अगर मेरे पास को external microphone में यूज कर रहा होता तो वह यहां पर लिस्ट में अगर मैं space bar press करूंगा तो लिस्ट आ जाएगी फिर आप और डाउन एरो से जो भी microphone में को चाहिए उस पर मैं एंटर कर दोंगा ठीक है अभी टैप करते हैं select speakers list collapsed default dash speaker slash headphones left paren real tech audio right paren two of three ठीक है real tech audio speakers जो default है ठीक है मैं वही यूज कर रहा हूं आप चेंज कर सकते हैं अगर आप कोई external speakers यूज कर रहे हैं तो test button test button यहां से मैं test कर सकता हूं कि मिरे speaker काम कर रहे हैं के नहीं क्योंकि मेरे n TA की आवाज अभी आ रही ए तो दो में इन्वीडे की आवाज अभी आ रही है तो में प best copy reasule ऺंड है अगर आपको दॉडक है तो आप तो यह वीडियो में पहला ऑप्शन है इंटिग्रेड़ेड़ वेब कैम तो अगर आप कोई आपके पास एक अलग से कोई कैमरा है जिसका यूज करना चाहते हैं आप ठीक है तो इस लिस्ट में आप अगर यहां स्पेस बार करेंगे तो उसी तरीके से आप डाउन एरो से वह अब मैं आपको जन इस में जादा ऑप्शन नहीं थे वीडियो में सिरफ कामरा से लेक्ट करने को आप और अब जेडर में अब हम सीधर डद पर जाते हैं ठीक है अब में सेटिंग में था जैसे आपको पता है तो आ हम आगे देखते हैं और क्या क्या आप्षन है अब हम इ clickable google apps button collapse google account colon ishan left paren ishan rajput 11 at gmail.com right paren button collapsed ठीक है यह button collapse है इसको हम expand कर सकते हैं अगर आपने अपने google chrome में बहुत सारे email google के account login कर रखी होंगे तो यहां से मेरा जो अभी sign in है मेरा account वो मेरी email id यहां पर show कर रहा है अगर आप चाहते हैं google meet किसी और google का जो आपका personal account है उससे यूज करना तो आप यहां space bar करेंगे ठीक है तो space bar करने के बाद आप और down arrow से आप कोई दूसरा email id भी email account भी select कर सकते हैं मैं अभी by default इसी को रहने देता हूं new meeting button टैब करा तो इसने बोला new meeting button ठीक है अभी हम इस पर बार में चलेंगे मैं अब website में आपको दिखाता हूं और क्या क्या option है टैब करता हूं edit enter a code or link मैं यहां पर कोई भी code जैसे की google meet में nickname भी होते हैं अगर आपको किसी ने nickname दिया है तो आप वो या फिर google meet का link डालके और टैब करेंगे तो learn more visited link टैब करेंगे view side information menu button तो आपको हाँ पर जॉइन का option मिले का में दिखाता हूं शिट टैब करते हैं Google meet document visited link learn more edit enter a code button unavailable join ठीक है देखें जो edit box है उसके बाद बोल रहा है button unavailable क्योंकि मैंने अभी कोई भी link और code यहां पर type नहीं किया type करने के बाद यह enable हो जाएगा अभी नीचे एक option आ रहा है visited link learn more about google meet learn more about google meet अगर आप इसके बारे में जादा पढ़ना चाहते हैं इसके बारे में इन्फरमेशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इस link पे जाके आप self-learning भी कर सकते हैं हम आगे चलते हैं graphic image of people in a meeting on google meet ठीक है अब देखिए इस link के बादना यह जो graphic है देखे visit graphic image of people in a meeting on google meet ठीक है image of a people इन्हें google meet अब गूगल जो यह google meet का home page है जब हम meet.google.com लिख के open करते हैं तो इसमें एक image जो है background में show होती रहती है ठीक है हर बार यह change होती है अगली बार जब आप google meet open करेंगे हो सकते हैं कुछ और image आपको शो करें तो मैंने google का image description है उसको on कर रहा है इसलिए मैं को बता रहा है कि इस webpage पे एक image है image शो हो रही है यह हमारी इतने काम की नहीं इसको छोड़ते हैं आगे चलते हैं इतना ही कुछ है अब मैं आपको दिखाता हूं कि हम कैसे एक meeting schedule कर सकते हैं new meeting तो पहले हम क्या करेंगे टॉप में चलते हैं अब मैं यहां पर बी प्रेस करता हूं बटन के लिए जो बी होता है support menu button collapsed submenu support button feedback button feedback button settings button settings button clickable google apps button collapsed google apps button collapse google account colon is on left new meeting button ठीक है अब मैं new meeting button पे आ गया हूं यहां पे मैं एक अब एंटर करता हूं get a meeting link to share one of three ठीक है अब इसने बोला get a meeting link to share यहां पे तीन main option आते हैं पहला है get a meeting meeting link to share सीदा मिर को एक meeting link मिल जाएगा जिसको मैं share करके शेयर कर सब्ता हूं दूसे लोगों के साथ उनको और हम एक meeting में जॉइन कर सकते हैं दूसरा option है start an instant meeting two of three start an instant meeting सीधा आप meeting एक शुरू कर सकते हो और तीसरा option है schedule in Google Calendar three of three schedule in Google Calendar ठीक है तो तीन option है मैं आपको दिखाऊंगा कि हम कैसे एक meeting new meeting schedule कर सकते हैं आगे के टाइम के लिए तो हम इस पर एंटर करेंगे अंटाइब डाश गूगल क्रों एच्टीटीपीएस कोलन स्लाश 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 गूगल कालेंडर डाश इवेंट डीटेल्स डूक्युमेंट में लैंड मार्क एवेंट एडिट पेज टाइडल एड़ फ्रेंड्स मेरा वाक्स में फोकस होगा ताइडल एडिवेंट देखिए मैं आपको इंसर्ट टैब से सुना रहा हूं टैटल एडिट फोकिस ब्लेइंग ठीके अब यहां पर मैं कुछ भी टाइटल दे देता हूं ठीके चले मैं इस मीटिंग का नाम रख देता हूं चिट चैट C-H-I-T-C-H-A-T ठीक है अभी चिट चैट मैंने इसको नाम दे दिया है अभी मैं टैप करता हूं यहां पर प्रेस चिट चैट तो इसने बोला सेव बटन तो मैं सेव बटन पे अभी इसको सेव नहीं करूँगा क्योंकि मैंने और चेंजिस नहीं किया है इसके अंदर यहां से हम सेव बटन पे सेव कर सकते हैं अभी मैं टैप करूँगा तो अभी जैसे कि यह बोल रहा है डेट ठीक है कौन सी डेट पे आपको यह मिटिंग शेडियूल करनी है अभी जैसे हां पर जुलाई ट्वंटी फर्स्ट दिखा रहा है तो हम अगर आज ही कि जैसे आज मैं 21 जुलाई को इसको टूलर बना रहा हूं तो बाइड़ इसने 21 जुलाई 2020 ले लिए लिया है तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं जुलाई 20 कामा 2020 देखें में तोथा मीज तो अब रहा हूं चेंज फ्ञहिए थामेत जुलाई ट्वंटी फर्स्ट कामा 2020 जुलाई 22 यैजयुलाई2 शेकंड कामा टवेटी 20 चिक है डाउन खंड़ एरो अठ से बढ़ रहा है तो जैसे कि आज 21 जुलाई को बारा बजे सपोज एक मीटिंग शेडूल करने ही तो मैंने यहां पर 25 जुलाई ले लिया रहा है 2020 अब मैं टैब करता हूं अब यहां पर है 5.30 पीएम अब मेरे को चाहिए बारा बजे तो मैं इसको घटा देता हूं इसको हम यहां पर डिर्क घटाते हूं 3.30 पीएम तुको लिए 1.30 पीएम वन को लिए 1.00 12.45 12.30 पीएम त्वेल खोलन 00 पीएम ठीक है अगर आप अब पैरों प्रेस करेंगे तो वो जो संक्या है वो नीची होगी और डाउन एरो से बढ़ेगी ठीक है आप पैरों से घट रही है डाउन एरों से बढ़ेगी ठी मैंने इसको 12 p.m. कर दिया है सेट अब मैं टैब करता हूँ टाइम और डेट हमने सिलेक्ट कर लिया अब क्या चाहत है कि मेटिंग अपने आप मीतिंग अपने अपने और गता है गता है कि end date meeting end कब हो डेट ठीक है तो डेट अभी यह 25 जुलाई है हम इसको यही रहने देंगे ठीक है तो कि हम एक घंटे की मीटिंग रखिए तो और उपर से अगर आप चाहते हैं कि जो मीटिंग है तो ठीक है अगर आगे तक यह मनलब continue रहे तो आप इसके यहां से डेट भी चें करके तो मैं इसको नहीं चेड़ूंगा टैप करता हूं ठीक है अगर आप चाहते हैं कि और रहे तो इसको आप चेक कर सकते हैं इसको फोड़ देंगे अगर चाहते हैं तो आप मैं इसको डस्नाट रिपीट पर ही रहने दो हूंगा अब जो इंपोर्टेंट है वो है गेस्ट टैब अब जैसे कि यहां पर गेस्ट टैब बोल रहा है तो अब मैं इसमें अगर चाहता हूं कि इंविटेशन भीजना पहले से ही कुछ लोगों को इस मीटिंग का तो उसके लिए ये गेस्ट टैब जो आप्शन है काफी इंपोर्टेंट है यहां से मैं टैब करूंगा तो इसने गोला एडिटेबल ब्लैंक अब यहां पर मैं गेस्ट का नाम लिख सकता हूं या फिर इमेल आइडिया अगर नाम लिखूंगा तो जो हमारा जीमेल एकाउंट होता है यह वहां से अपने आप हमें कुछ सजेशन दिखाएगा जैसे कि आपको पता है हम लोगों क अगर सब्सक्राइब नाम है तो वह में को सजेशन दिखाने लगएगा कि अनिल आइड सक्षम.वाजी तो मैं उसके एंटर करूंगा तो वह एड हो जाएगा अभी मैं आपके एक दो लोगों को एड करके देखता हूं मैं यहां पर टाइप कर रहा हूं ठीक है देखिए मैंने सिरफ अभी अनिल आइड सक्षम.वाजी लिखा भी नी था सिरफ ए एन आइड लिखा तो इसने मेरे को एक सजेशन दे दिया अनिल आइड सक्षम.वाजी ठीक है तो मैं यहां पर इसको सिलेक्ट कर लेता हूं ठीक है तो लिखने के बाद मैंने डाउन एरो प्रेस किया तो जहां पर यह बोल रहा है लिस्ट अनिल आइड सक्षम.वाजी इस पर मैं एंटर कर देता हूं ठीक है अब जो अनिल है वो एड हो गया है जब मैंने उस पर एंटर कर आप अब मैं और भी लोगों को ऐसे ही एड करना चाहता हूं और अगर आपको लगता है वो आटो से जेशन नहीं आ रहे तो आप पूरी-पूरी इमेल आईडी भी लिख सकते हैं अब मैं आप एक SI S H A M さksam.org ठीक है तो किशन आट सक्षम.org लिख दिया ठीक है तो मैं इसलेक पर एंटर कर देता हूं तक पूराँ मैं इसल्आट है जानाट सक्षम.org फकॉक्ता अब मैंने आपको दो लोग एड़ करके दिखाएं ऐसे ही आप जितने लोगों को एड़ करना चाहते हैं उनकी email id लिख लिखके उनको एंटर करते जाएंगे अब मैंने दो लोग एड़ करें तो मैं टैब करता हूँ गेस्ट्स इंवाइट तो इसे वेंट डॉट रिव यू इशांत्राजपुत11.com, organizer 1 of 3 level 1 ठीक है अब यह मेरे को दिखा रहा है कि किस कितने लोगों को मैंने इंवाइट किया है और मेरे को बता यहां पर यह भी दिखा रहा है कि जो organizer है वो इशांत्राजपुत11.com मेरी id दि कर रहा हूं इस मेटिंग को और अनिलकुमार 2 of 3 level 1 ठीक है तो 3 of 3 इसने बोल दिया तीन लोग है तो ऐसी अगर आप जीतने लोग एड करेंगे यहां पर आपको पूरी लिस्ट दिखा देगा अब मैं टैब करता हूं ठीक है हम इनको अप्शनल भी मांक कर सकते हैं यह हमारी इतना काम करनी चोड़ देते हैं टैब करते हैं रमूब किशन इसक्षम.org from guest list बटन गेस्ट लिस्ट से आप यहां से लोगों को रिमोग कर सकते हैं ठीक है तो यह सब नहीं काम कर टैब करते हैं Google Calendar could not resolve the indicated guests for one of the following reasons colon the guests may not use Google Calendar dot. You may not have permission to access the indicator यह एक information आपको दे रहा है कि आप 250 से उपर invite नहीं कर सकते हैं वगयारा वगयारा information इसको आप इग्नोर करें टैब करें guest permissions grouping let guests modify the event check box not checked तो यह important option है कि जो guest है क्या वो भी इस meeting को मोडिफाइब कर सके अगर मैं चाहता हूं जो मैं अने location दो लोग एड करें अगर वो इसको modify उनको मैं permission देना चाहता हूं तो मैं इसको चेक कर सकता हूं otherwise मैं इसको not check रहने दोगा अभी फिलाल not check है टैब करते हैं जो guest है जिनको मैं invite कर रहा हूं अगर वो आगे और किसी को invite करना चाहें तो क्या वो कर सकते हैं ठीक है तो यह check है इसको हम check ही रहने देंगे अगर वो भी ज़्यादी किसको invite करना चाहते हैं आप इसको not check भी कर सकते हैं, फिर वो लोग आगे केसी को invite नी कर पाएंगे. जो guest है, जिनको मैं invite कर रहा हूँ, क्या उनको जो guest की list है, वो दीखे, तो ये check है, इसको आप चेक रहने दिन, तो not check कर देंगे, तो उनको guest की list नहीं दिखाई देगी. ठीक है, tap करते हैं. ठीक है, अभी मैं को दिखाता हूँ, अभी हम ये जो link है, इसको copy कर लेंगे. ठीक है, तो आप चाहें तो इस link को copy करके रख सकते हैं, लेटर यूस के लिए, वैसे आपको इसको copy करने के जुरत नहीं है, लिंक को, क्योंकि आपके गूगल कैलेंडर में ही add हो जाएगा, ठीक है, तो जहाँ पर ये बोल रहा है, copy link button, अगर आप इसके उपर space bar प्रेस करेंगे, देखें, मैं space bar प्रेस कर देता हूँ, ठीक है, एन्वीडी ये कुछ बोलेगा नहीं, लेकिन ये जो link है, ये copy हो गया है, अभी मैं ठीक करता हूँ, remove conference button, बटन, अभी हमें इसको remove नहीं करना है, टैब करते हैं, location combo box collapsed has auto complete editable blank, focus mode, expanded, collapsed, notifications list, notification method list collapsed, pop up two of two, pop up section, email not selected one of two, आपको pop up आए, email आए, ठीक है, तो, pop up two of two, तो दो option है, मैं pop up कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे phone में मैं चाहतो में को notification आजाए, तो pop up कर लिए, tap करते हैं, minutes in advance for notifications, spin button editable selected 30, ठीक है, तो यहां ते है, 30 minute पहले में को notification आए, तो मैं आसे इसको कम जादा भी कर सकता हूँ, मैं down arrow से इसको कम कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैंने 15 minute कर दिया, 15 minute पहले मेरे को बता दे कि मेरी meeting चालू होने वाली है, tap करते है, unit of time selection list collapsed, minutes one of four, ठीक है, तो अब इसमें जादा कुछ setting बहुत नहीं है, remove notification button, browse mode, add notification button, calendar list collapsed, ishaant one of two, अब हमें और कुछ ही नहीं करना, अब हम सीधा top में जाते हैं, control home करके, सारी setting हो गई है, अब मैं आपको यहां से, एक बार दिखाता हूँ, calendar call, show as, visible, learn more, format, description, side page, toggle side, view side, address, and google, keyboard, access, banner, google, main landmark event, edit page, cancel event, creation button, title, edit, selected, chit chat, focus mode, तो मैं tap tap press करके, chit chat वाले edit box में आ गया हूँ, अब हमने सब कुछ कर लिया, date, time, जो लोगों को invitation भेजना है, लोगों को लोगों की नाम भी उन लोगों को हमने add भी कर लिया है, notification भी मैंने set कर लिया, कि मेरे को पहले ही पता चल जाए, कि meeting शूरोने वाली, और मैंने वो meeting का link है, उसको भी copy कर लिया, अब मैं यहाँ से सीधा tap press करता हूँ, save button, save button, save button, save button पे enter करेंगे, would you like to send invitation emails to google calendar guests question, dialogue, send button, यह बोट रहा है कि आप उनको invitation भीजना चाहते हैं, तो जो दो लोग मैंने select किया है, अनिल और किशन, उनकी email ID पे उनको एक invitation जाएगा कि आपको इस meeting के लिए invite किया गया है, जिसका title चिट चैट है, और यह 25 जुलाई को 12 बज़ेव होगी, ठीक है, तो मैं यहाँ पे enter press करता हूँ, ठीक है, ठीक है, बस हमारा काम हो गया है, अब हमें कुछ नहीं करना, जैसे कि आपको पता है, उन लोगों को meeting लिंक चला गया है, अब जब 25 तारीक को, 25 तारीक होगी, और उसे 15 मिर्ट पहले मेरे phone पे, android phone पे ही मेरे को इस notification आएगी, कि आपकी meeting है, और उसके अंदर वो link दिया रहेगा, मैं अचा हूँ, तो उसी link पे tap करूँ, तो जो मेरे phone में calendar अप है, वो open हो जाएगी, वहाँ पे Google meet का link रहेगा, सीधा उस पे tap करने से, जो मेरे phone पे Google meet का रहेगा, वो open हो जाएगी, उसमें मैं meeting जॉइन करका हूँगा, support menu button collapsed, sub feedback button, ठीक है, ये सारे वोई option हैं, जो मैं आपको बता तुका हूँ, settings button, google apps button, google account, colon, ishant left paren, ishant run, new meeting button collapsed, ठीक है, पिछली बार हम new meeting button पे tap, पे enter करके, और देखे, मैंने आपको ये option दिखाया था, schedule in google calendar 3 of 3, ठीक है, अब हम meeting schedule कर चुके है, ठीक है, और मेर पास वो meeting का link भी है, तो मैं, अभी हमें इसकी जुरत नहीं है, new meeting button, अब यहां से new meeting के आगे, अगर आप down arrow करेंगे, edit, enter a code or link, edit, enter a code or link, मैं यहाँ space bar press करता हूँ, focus mode, ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे control और V press करूँगा, देखे, तो जो meeting schedule करते समय, calendar पे जो मैंने meeting link copy किया था, वो मैंने यहाँ paste कर दिया है, अब मैं यहाँ से एक बार tap करता हूँ, join button, browse mode, तो पहले join button unavailable आ रहा था, अब वो enable हो गया है, अब मैं इस पर enter कर देता हूँ, alert camera is starting, alert real tech audio connected, alert integrated webcam left paren, ठीक है, alert real tech audio connected, तो देखिए, वो जो meeting, alert integrated web, sorry, तो जो मैंने meeting, ये जो meeting का link मैंने हाँ पे पेस्ट किया है, ये वही meeting का link का जो 25 जुलाई को मैंने schedule किया है, लेकिन हम इसको कभी भी शुरू कर सकते हैं, जुरूरी निया कि 25 जुलाई को ही हम इसको शुरू करेंगे, अभी क्योंकि मैं आपको दिखा रहा हूँ demo, तो मैंने आपको meeting schedule करना तो दिखा दिया, लेकिन जब आप meeting join करेंगे, तो क्या-क्य option आते हैं, कैसा interface है, वो भी आ meeting room कहते हैं, तो अभी मैं meeting join, join पे enter करने के बाद, meeting में enter नहीं हुआ हूँ, मैं एक meeting room, waiting room में हूँ, ये इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप चाहते हैं, कुछ necessary settings करना, meeting room में जाने से पहले ही, अगर आप चाहते हैं, मैं meeting join करने से पहले अपना camera off करना हूँ, मैं अगर अप off करना है, या फिर अगर मेरे को screen share है, वो meeting में जाते हैं, मन मैं जब enter करूँ, तो वो screen share दिखना शुरू हो जाए, बजाए इसके के पहले मैं meeting join करूँ, तो उसके बाद screen share वगारा on को, तो उसके लिए, मैं यहीं से setting करूँगा, tab से आपको दिखाता हूँ, क्या क्या option है, देखे, इसका दिखा रहा है कि शॉटकट है, control D, turn off camera, control plus E, more options menu button, collapsed sub menu, तो यह more option में ज़्यादा कुछ नहीं मैं आपको फिर भी दिखा देता हूँ, एक बर spacebar प्रेस करके, menu, settings 2 of, record a problem, record abuse 4 of, help 5 of, turn on captions 1, settings 2 of 5, ठीक है, तो इतने ही 4-5 option है, captions, settings, report abuse अग्यारा, तो यह settings भी वही setting है, जो मैंने आपको दिखाई थी, audio, video, general settings, तो यह वही हो setting है, यहाँ से open हो जाएग, और captions है, अगर हम चाहते हैं, on करना तो हम कर सकते हैं, skip कर देता हूँ, more options, join now button, ठीक है, तो join now है, तो अब मैं आपको यहाँ पर शॉटकट प्रेस करता हूँ, देखे, control D, your microphone is on, मैं चाहता हूँ, मेरा microphone on रहे है, फिर मैं control D करता हूँ, your microphone is on dot, देखे, on हो गया, अब मैं control E से अपनी, जो मेरी photo ना देखे, मैं उसको off कर लेता हूँ, alert camera is off, camera is off dot, ठीक है, control E shortcut है, इसी से भी camera on भी होता है, अब मैं सीधा यह जो button है, देखे, join now button focused, join now button, इस पे enter करूँगा, तो मैं meeting में enter हो जाऊँगा, और इसके आगे एक option और है, वो भी मैं आपको दिखाई देता हूँ, present button, present button, अगर आप यहाँ पे space bar करेंगे, तो आपकी screen on हो जाएगी, और screen on होने के बाद, जब आप join पे enter करेंगे, तो आप screen के साथ meeting में enter होंगे, लेकिन मैं अभी screen share नहीं करना चाहता, तो मैं join now button, join now button पे enter कर दिया, ठीक है, तो इसने बता दिया कि आप मैं, you are the first person to join, और जिसके पास भी यह link है, इस meeting का वो इसको join कर सकता है, अब हम meeting में हैं, तो अब यहाँ पे क्या-क्या important, कैसा इसका interface है, क्या-क्या options आप use कर सकते हैं, वो मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ, एक बार control home press करता हूँ, ठीक है, इसने बोला you, button collapsed show everyone, ठीक है, down arrow करा, इसने बोला button collapse show everyone, button collapsed chat with everyone, दूसरा option है, chat with everyone, 5 colon 23 pm, यह अभी time दिखा रहा है कितना हुआ, meeting details, इसके अंदर क्या-क्या option है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, अगर इसमें हम, यह attachments का option है, अगर कुछ attachments भेजना चाहते हैं, या देखना चाहते हैं, ठीक है, तो दो ही tab है, no attachments tab selected two of two, no attachments, details tab selected one of two, tab, escape करते हैं, यह जादा काम कर दो है, tap no attachments, heading level two chit chat, sat comma, separator, joining info, ठीक है, escape कर दो, button turn off microphone left paren, control plus D, अब देखे, जब हम इस meeting में होंगे, यहां से हम control D करेंगे, turn on microphone left paren, फिर control D करेंगे, turn off microphone, देखे, यह off भी हो रहा है, on भी हो रहा है microphone, और control E से, your camera is on dock, your camera is off dock, ठीक है camera on off हो रहा है control E से, तो फिलहाल अभी दो main shortcut manager आपको दिखाई, यह हमारे जादा काम के होते हैं, और tap करते हैं, leave call button, leave call button, यह जो leave call button है, यह क्या है, यह है कि हम इस से meeting quit कर, यह मलब meeting को quit करना, अगर मैं meeting छोड़ना चाहता हूं, तो leave call button का enter करूंगा, वो meeting quit हो जाएगी, tap करता हूं, turn on camera, left paren, control, turn on captions button, check box not checked, ठीक है, captions है यहां से ओंटा सकते हैं, present now menu button, collapsed sub menu, ठीक है, present now है, यह वोई screen share करना के लिए, देख लिए ठीक है, your entire screen 1 of 3, focus mode, ठीक है, entire screen share करना चाहते हैं, a window 2 of 3, अगर कोई एक particular window share करना चाहते हैं, a chrome tab best for video and animation 3 of 3, ठीक है, तो तो तीन option है, तो अगर आपनी सारी पुरी laptop की screen share करना चाहते हैं, जाए एंटायर पर एंटर कर दीजिए, या फिर, पर्टिकुलर window आपको कोई दिखानी हैं, जैसे MS Word, या फिर, कोई पर्टिकुलर software का demonstration करना है, तो आप window पर एंटर कर दीजिए, मैं escape कर देता हूं, यह present now screen share करने के लिए option है, हम आगे जाते हैं, इसमें क्या है देख लेते हैं, इसमें क्या है देख लेते हैं, full screen 2 of 7, turn on captions 3 of 7, settings, report a problem, report abuse, help 7 of 7, ठीक है बस इतने ही option है, साथ option है वही सब, report abuse, help, settings वग्यारा वग्यारा, तो इसमें जादा कुछ नहीं है, सब्सक्राइब करने के लिए, escape करते हैं, more options, change layout 1 of 7, escape कर देते हैं, out of menu menu button collapsed sub menu more, menu button collapsed sub, so बस इतने ही है, हम meeting के, मैं bottom भी आगया हूँ, down or press करते करते हो, तो मैंने ऊपर से लेके निते तक आपको सारे option दिखा दिए है, अब मैं आपको दिखाता हूँ, कि जो किन किन लोग ने जॉइन करा है, और अगर हमें किसी को invitation भेजना है, meeting के दोरान ही, जैसे meeting चल रही है, और और भी किसी लोग को add करने तो कैसे करेंगे, तो control home करता हूँ, B प्रेस करेंगे, देखिए यह बोल रहा है show everyone button, तो हम यहां पर space bar प्रेस करेंगे, ठीक है तो यहां से हम एक बार, ताब selected one participant dot, डाउन arrow प्रेस कर रहा तो इसने बोला tab one participants, ताब zero on red chat messages dot, जीरो on red chat messages, button add people, तो जैसे कि आपको पता है कि जब हमने meeting schedule करी थी, उस समय भी हमने दो लोगों को add गया था, लेकिन meeting के दोरान भी अगर मैं चाहता हूँ और लोगों को add करना, तो यह add button पर जाके हम और लोगों को add कर सकते हैं, यह है pin yourself to the main screen, यह option किसलिए होता है, यह option होता है कि जैसे कि मैं माली जी मैं अपने screen share कर रहा हूँ, अब इसके अंदर सो लोग हैं, और मैं चाहता हूँ कि मैं जो मेरी जो screen video है, वो टॉप में मेरे को show होती रहे, तो उसके लिए मैं अपने आपको pin कर सबता हूँ, ठीक है, देख पाएं कि यह सब कुछ सही से चल रहा है कि नहीं, तो मैं अपनी video को pin कर सकते हूँ, यह toggle है, spacebar से इसको आप enable deployment कर सकते हैं, close button, यह जो मैं ने option, मैं इसको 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 कर देता हूँ, रहसे है मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आपको से shift-up करते हैं, pin yourself, add people button, add people का option है, enter करता हूँ, add people dialogue, enter name or email, edit enter name or email, focus mode, देखे, यहां पर किसी का email type कर दोँगा, उसके बाद, InnoVision customer care customer, enter name, tap control, close button, browse mode, Zoher Careywall is, Shubhangra, तो यहां पर मेरे जो Gmail account में जितने भी लोग हैं, उनके नाम आ रहे हैं, ठीक है, तो मैं चाहूं तो इन में से भी check या, इनको not check या not check कर सकता हूं ठीक है, तो अभी मैं यहां पर कोई भी email आडिया आपको example के लिखके दखायता हूं, जैसे abcdef at gmail.com, अब देखे, अब देखे, अब देखे, आपको दिखाने के लिए, तो यह send invitation आ गया, तो उनको email सीधा पहुंच जाएगा, तो इसको escape कर देते हैं, तो आपने जैसे की देखा कि कैसे हम यहां से logo को invite कर सकते हैं, meeting के दौरान, अब अगर meeting चल रही है और हमें chat करनी है, तो क्या करेंगे, अब मेरा edit box में focus है, मैंने यहां पर 500 करेक्टर तक लिख सकता हूँ, जो भी मेर को बात लिखनी है, तो मैं लिख देता हूँ, hello, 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 how are you all, थीक है, तो मैं यहां पर enter कर देता हूँ, all you hello how are you all you 5 colon 30 p.m. hello how are you all ठीक है तो यह hello how are you all मेरा मेसेज चला गया है तो इस तरीके से आप चैट कर सकते हैं यहाँ पे close button browse mode प्लोस करेंगे तो यह जो चैट पैनल फोलावा यह बंद हो जाएगा send a message to everyone edit multiple tab control zero unread chat messages dot ठीक है zero unread chat messages सारे read हो रहे हो रखे हैं one participant dot zero unread one participant zero unread chat ठीक है तो इस कर देते हैं इसी तरीके से आप यहाँ पे लोगों से चैट कर सकते हैं easily अब मैं आपको दिखा देता हूं इसको leave करके meeting को कैसे leave करना है show everyone button chat with everyone button collab pin yourself to your main screen dot मैं यहाँ पे b press कर रहा हूं details for chit chat menu button collapsed sub menu turn off microphone left paren control plus d right paren leave call button leave call button इस पे मैं enter करूंगा तो मैं meeting से बाहरा आजाओंगा देखे you left the meeting ठीक है you left the meeting अब यहाँ पे button return to home screen button return to home screen home screen मतलब वही जहां पे वह आते है ना new button new meeting button ठीक है तो वही मैं पोड़ जाओंगा वापीस google meet के mail home page पे button rejoin button rejoin button rejoin इसमें अच्छी चीजा है अगर आपने left कर दिया है तो अभी बटन rejoin पे एंटर करके आप दोबारा से यहीं से ही दोबारा री जोइन कर सकते हैं अगर आपका गूगल मीट का tutorial आप लोगों को इससे काफी information मिली होगी Thank you everyone झालं झालं